तो गाज आपर काफी बंदे मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेश कर रहे थे डियम कर रहे थे कि वाइटी गमर यह जो मतलब पबजी में नया वाला वर्जिन आया 1.3 वर्जिन तो इस वर्जिन में जो ब्लू एफेक्ट है ब्लू डैमेज इफेक्ट है ग्लैसियर वाला वह हम पबजी मुवाल ग्लोबल वर्जिन में नहीं दिखा रहे है वह कैसे पबजी मुवाल ग्लोबल वर्जिन में आएगा और कैसे हम लोग उसको यूज कर सकते हैं और गाइज मतलब हमें ग्लैसियर वाला इफेक्ट ही चाहिए तो आज की यह वीडियो बहुत जदा इंप्व उसमें बहुत सारे एफेक्ट और यह जो ब्लू इफेक्ट है उसमें पहले रिलीज किया गया था और गाइज मैं बता दूं कि चाइना में किसे पास मतलब ग्लैसियर गन हो या ना हो पर उनके पास ग्लैसियर वाला मतलब हीट इफेक्ट रहता है ठीक है और वह अपने या Korean version में नहीं है so guys देखो वहीं पर सबसे पहला कोई कुछ रिलीज होता तो वहीं पर रिलीज होता ठीक है अब यहाँ पर Korea में मतलब Korean version जो है PUBG मौल का Korean version जो है guys उसमें दे दिया है heat effect blue वाला पर हमारे जो global version है उसमें अगर आपको ब्लू वाला heat effect चाहिए तो आपको simply glacier gun को upgrade करना पड़ेगा मतलब level 7 तब ही आपको मतलब उसका heat effect मिलने वाला है ठीक है तो guys कैसे आप क्या करना है कैसे मिलने वाला है तो guys देखो यहाँ आप setting में चलते हैं वो बस PUBG में क्यार के लिए आया और global के लिए भी नहीं आया ठीक है तो PUBG global में कब आएगा तो guys season 19 में PUBG global में वह आ सकता है ठीक है season 19 जब आएगा तो आपको blue effect देखने को मिलेगा उससे पहले blue effect आपको PUBG global में नहीं आएगा जिसको भी blue effect चाहिए तो guys जा कर PUBG क्यार खेल सकता है उससे पहले guys किसी को नहीं मिलने वाला जब तक season 19 नहीं आता ठीक है season 19 में आपको guys यहां पर PUBG में blue effect देखने को मिलेगा blue heat effect और blue damage effect दोनों आपको मिल जाएगा ठीक है देखने को तो I hope आपसे को यह समझ में आ रहा होगा बात और यहीं आपसे को बताना था कि कोई मैं इस पर वीडियो नहीं बना था काफी लोग मुझे message कर रहे थे तब मैं इस पर वीडियो बना रहा हूं और उनके doubt को clear कर दो ठीक है कोई भी ऐ पर वीडियो बनाया होती है तो आपसे समझ गए हो गए तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाब बाई और अपना ख्याल रखने बाब बाई